असलाम अलेकों मेरा नाम नाशिर है और आज मैं आपको दिखाऊंगा एक यूजर फॉर्म एक डेटाबेस सिस्टर में नाया है इसमें आप अपने डेटाबेस को इंटर कर सकते हैं ये एक एक human resource management से related एक template है जिसमें आप अपने employees को employees की डेटाबेस मना सकते हैं simple add new employee पर click करूँगा form आजाएगा मेरे सामने one लिखूँगा complete name लिखूँगा employee का hire date salary id card number right here is यहां पर पूरी list है जो भी मेरे department है और आप जो भी यहां पर add करना चाहते हैं आप कर सकते हैं यह automated searchable है अगर मैं F लिखता हूँ तो आप देखते है finance आप market लिखता हूँ M लिखता हूँ M लिखता है A लिखता है admin आ जाता है और यहां पर मैं address लिख दूगा ठीक है और इसको मैं दो दूदफ़ा click किया तो यह दो दूदफ़ा यहां पर आ गया है ठीक है और इसने का data has been added तो यह दो दूदफ़ा मैंने click किया तो मैं इसको खत्म कर देता हूँ और अगर मैंने अब नया employee add करना है तो फिर से मैं वही लिखूँगा एहमत high debt ठीक है उसका ID card sorry salary यहां पर ID card लिख दूदगा यहां पर department marketing finance HR admin sales कुछ भी आप जो है वो जो भी और मैं इस तरह से आप देखेंगे इसने फिर का data has been added in the database so यह एक user form है जिसमें आप अपने data को manage कर सकते हैं और यह काफी अगर मिसाल के दोर पे आप किसी department में किसी company में job कर रहे हैं और आप human resource management में काम कर रहे हैं और आप मेरे subscribe करें मुझे mye tutorial को search करेंगे जाके mye tutorial youtube से तो आपको सबसे ओपर मेरा channel ही मिलेगा तो उसको subscribe करें और facebook पे भी आप मुझे follow करें www.facebook.com backslash mye tutorial और यह मैं यहां पर लिक भी जाता हूँ www.facebook.com backslash mye tutorial यह मेरा channel यह मेरा youtube का जो है mye tutorial और facebook का www.facebook.com backslash mye tutorial तो ठीक है फिर यही भी बताना था आज के दिन आपको यह मैंने एक template नहीं थी तो मैंने का मैं आपसे share कर लो और अगर आप इससे सीखना चाहते हैं या इस तरह क्यों टेंपरेड मुनमर्स आखते हैं तो you can contact me okay see you, Allah Hafiz